हाय दोस्तों, कैसे हैं आप? हम उम्मीद करते हैं कि आप अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी चल रही होगी। दोस्तों आज फिर हाजिर एक नई क्लास के साथ। मैं लगातार आपसे मिलने के लिए आ रहा हूं पर डे, और आज जब आया हूं नवोदय एंट्रेंस एग्जाम 2024 जो 20 जनवरी को पेपर हुआ था, जिसका रिजल्ट बहुत जल्द 5 से 7 दिनों के अंदर आने वाला है। दोस्तों उस रिजल्ट से पहले एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी लेके आया हूं। इतनी महत्वपूर्ण जानकारी जो हमसे भी अब तक छूट गई थी, जो हमसे भी अब तक छूट गई थी, मैंने आपको ये जानकारी नहीं दे पाया था, लेकिन आपको देना बहुत जरूरी है। और इसी वजह से मैं कह रहा था कि मेरिट इतनी कम जाएगी, इतनी कम जाएगी, अब तक की सबसे कम मेरिट जाने वाली है दोस्तों। क्योंकि इस बार बहुत सारी चीजें एक साथ जो कि पिछले सालों में लागू हुई थी, लेकिन आ, मतलब नियम चला था, लेकिन लागू इस बार बहुत अच्छे ढंग से हो रही है। उसमें कई रूल है और कई नियम है जिनको मैं एक एक करके अभी आपको बताता हूं। पहले मैं आपकी समस्या को लेके आता हूं। आपकी समस्या क्या है, जो आपके द्वारा क्वेश्चन पूछे गए हैं कमेंट में, मैं उस कमेंट के क्वेश्चनों का जवाब लेके पहले आ जाता हूं, फिर मैं लास्ट में उसकी जानकारी दूंगा। वीडियो में पूरा बने रहिएगा, वरना आपको पछताना पड़ सकता है दोस्तों। मजाक की बात नहीं है, बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी है। बाद में इसलिए रख रहा हूं क्योंकि आराम से उसको मैं बताता हूं। पहले मैं जानकारी रखता हूं जो आपके द्वारा कमेंट किया गया। कमेंट आया हुआ है, सर मेरा 77 क्वेश्चन राइट है, उत्तर प्रदेश से और रूरल हूं और जनरल कैटेगरी से हूं। 77 क्वेश्चन किसी भी कैटेगरी में अगर राइट होता है दोस्तों, अपने आप में ये बहुत अच्छा मार्क है। 80 में 77 सही करना बहुत ही एक्सेलेंट परफॉर्मेंस है और एडमिशन 100% होना चाहिए, 100%। लेकिन अगर आप सही हो तो कहीं गलत आकलन मत करिएगा दोस्त, गलत आकलन करके मत बताइएगा, वरना बाद में कहेंगे टीचर ने कहा था 100% हुआ नहीं मेरा। लेकिन 77 क्वेश्चन यदि आपके सही है, 100% किसी भी कैटेगरी से हो आप, 100% आपके एडमिशन होंगे, इसमें कोई दो राय नहीं। अगला है सर ओबीसी 92.25 रूरल सिलेक्शन होगा क्या? अरे भाई रूरल से है, ग्रामीण के बच्चों का ही होना, और 92.25, अरे बहुत नंबर है भाई, 100 में 92.25% नंबर है, बहुत नंबर है। ओबीसी से है, सिलेक्शन पक्का होगा, बस कागजात को सही ढंग से रखिएगा, वरना अगर सिलेक्शन नहीं होगा आपका तो आपके कागज की वजह से नहीं होगा। बहुत ध्यान से बात को समझिएगा। इस बार बहुत सारे बच्चे छटेंगे, इसीलिए कम मेरिट वाले बच्चों का सिलेक्शन इस बार ज्यादातर बच्चों का होगा, जिनके मार्कशीट या जिनके जो मैं डॉक्यूमेंट आज बताने वाला हूं, अगर वो डॉक्यूमेंट और वहां पे आपका नाम अगर होगा तो बिल्कुल आप कम नंबर होगा, लेकिन फिर भी सिलेक्शन होगा। अगला है मनोज कुमार करके हैं कोई, कह रहे हैं सर 72 क्वेश्चन, 72 ऑब्लिक 80, मतलब 80 में 72 क्वेश्चन मेरे राइट है, Rural boy OBC Bihar selection होगा क्या? मतलब बिहार से हूं और मैं बहत्तर क्वेश्चन अस्सी में सही किया हूं, क्या मेरा सिलेक्शन होगा? बिल्कुल 70 प्लस है, मैंने तो बोला था ना 60 तक भी आपके नंबर हैं तो आप बिल्कुल उम्मीद इस बार रखिएगा कि आपका सिलेक्शन होगा, लेकिन 70 प्लस है तो बिल्कुल उम्मीद रखिए, वो भी आप ओबीसी से बता रहे हैं तो बिल्कुल है, रूरल है तो बिल्कुल सही सारी चीजें जा रही हैं, तो बिल्कुल आप उम्मीद रखिए आपका सिलेक्शन होगा सर। आगे है सर मैं गांव से हूं, लड़की हूं, 80 में 51 क्वेश्चन सही है। ये बिटिया गांव से हैं, गांव के लोगों का ही सिलेक्शन होना है और आप लड़की हैं आ, तो आपके लिए बहुत अच्छे चांस हैं, बट ये थोड़े नंबर आपके कुछ ज्यादा ही कम लग रहे हैं। मैंने बोला था 60 तक, लेकिन धैर्य मत छोड़ना बिटिया, अभी धैर्य बना के रखना अपने डॉक्यूमेंट और जो मैं बातें कर रहा हूं, मुझे पक्का है कि आप किसी प्राइमरी विद्यालय में पढ़ रही होंगी, मुझे पूरा यकीन है, और अच्छे से तैयारी आपकी नहीं हो पाई होगी, इसी वजह से आपके नंबर कम रह गए, वरना आपके अंदर जो ललक है वो मुझे जितना समझ में आ रहा है उसकी आ, कहीं झलक इस 51 नंबर से ज्यादा होनी चाहिए थी। लेकिन चलिए कोई बात नहीं, अभी उम्मीद आप रखिएगा। 80 में 64 सही है सर, ओबीसी गर्ल हूं, रूरल से हूं, 80% बन रहा है जी बिल्कुल, अभी चांस आप रख सकते हैं, आपके लिए मैं 100% नहीं कह सकता, लेकिन आप चांस बिल्कुल रखिए। 60 प्लस है अभी आपके हो सकते हो, अभी लड़की है, रूरल है, चांसेस हैं। Sir JNV class 6 exam 2024 Lalitpur जिले के ग्रामीण क्षेत्र से एससी बॉय 90 नंबर बन रहा है। अब भाई कंफर्म है, 100% कंफर्म है, एससी है आप और 90% और गांव से हैं, 100% कंफर्म है, आपका होगा ही होगा। 2754 फॉर्म पड़े थे भाई, बहुत ज्यादा फॉर्म भी नहीं पड़े, तब तो क्लियर मानिए आप कि आपके सिलेक्शन पक्का होंगे भाई साहब। आगे चलते हैं। आ गया सर जी, सर जी मेरे 96 मार्क आया, ग्रामीण के जनरल हूं मैं, शायद जनरली लिखना चाह रहे हैं। 96 मार्क बहुत होते हैं, <laughs> जनरल हो, ओबीसी हो, एससी हो, एसटी, किसी कैटेगरी से हो, 96 मार्क बहुत मार्क है और इस बार के लिए तो बहुत ज्यादा है, समझिए पक्का कंफर्म एडमिशन है आपका। अब भगवान भरोसे करके यहाँ पे आया हुआ है, क्योंकि ये पिछले दिनों समस्या इनकी वही है कि एक ही लाइन में दो जगह भर दिया गया था बिटिया का, और हमने भी भाई क्या कर सकते हैं, हमें जितनी सही नॉलेज है वो नॉलेज में आपकी कॉपी नहीं चेक होनी चाहिए, लेकिन मुझे ये भी दिमाग में है कहीं ना कहीं कि ये रूल इन बच्चों के साथ लागू नहीं होता होगा, वो जरूर जो जीरो नंबर वाली कॉपियां होंगी उनका फिर से जांच होती होगी, और अगर ऐसा होता है तो बिल्कुल आपकी बच्ची का होगा। अभी उम्मीद रखिए, मन बिल्कुल इतना थोड़ा मत कर लीजिए। आगे एक आया है कि मेंटल में सर, मतलब रीजनिंग में 39 क्वेश्चन, मैथ में 11 और हिंदी में 14, मतलब आप समझ सकते हैं कि इनके क्वेश्चन जो हैं वो आपके चौसठ क्वेश्चन सही हो रहे हैं। अब आप कौन है, गर्ल से हैं ये तो नहीं मालूम है, ओबीसी एससी क्या है, लेकिन चौसठ क्वेश्चन है। आप उम्मीद अभी बना के रखिएगा, उम्मीद मत छोड़िएगा। कागज आपके जो होंगे वो बिल्कुल तैयार करके रखिएगा। यस सर मैं रिपोर्ट करूंगा, ओके जो भी है। सर I am, हाँ मैंने बोला था कि कल कोई बालक थे और उन्होंने अपनी परेशानी बताई थी, तो मैंने बताया था कि अगर आपका सिलेक्शन होता तो आप बिल्कुल कमेंट करके हमें बताइएगा, क्योंकि आगे के बच्चों के लिए हम लोग ये दिमाग में रख पाएंगे कि जिनके भरने में अगर कहीं त्रुटि हो जाती है तो उनकी कापियां हाथ से भी चेक की जाती हैं। कुछ ऐसी इनकी प्रॉब्लम थी तो पिछली वीडियो में बता रखा था। आगे है sir I am Shantanu Chaudhary from Bihar Muzaffarpur. Sir मेरा हंड्रेड परसेंट में से 96.25% आया है, ओबीसी रूरल हूं एरिया के, तो मेरा सिलेक्शन हो जाएगा? बिल्कुल हो जाएगा भाई शांतनु जी, आप बिल्कुल, शांतनु चौधरी जी आपकी बिल्कुल सिलेक्शन होगा। 96.25 नंबर लाए हैं, मतलब जीनियस है भाई, एक्सेलेंट कह सकते हैं मैं। अब बहुत अच्छा आपने परफॉर्मेंस किया है इस बार नवोदय में, ये बहुत अच्छे नंबर है आपके, ठीक है। आप जेन्युइन बॉय हैं, अगर आपने वो कूदने फानने वाला ज्यादा एज वाला मैटर नहीं है तो शांतनु जी आप बहुत ही मतलब कह सकते हैं कि एक्सेलेंट हैं, आपने एक्सेलेंट मारा 96.25 बहुत नंबर होते हैं। आगे है अभिषेक करके हैं, सर नवोदय विद्यालय का रिजल्ट कब आएगा, प्लीज रिप्लाई। भाई प्लीज कहने की जरूरत है, मैं ऑलरेडी, मैं क्या बहुत सारे लोग यूट्यूब पर लगे हुए हैं रोज आपको ये जवाब देने के लिए, लेकिन लेकिन वो जवाब कितना सही है वो आपको भी मालूम है। लेकिन मैं आपको बता दूं, मैंने बोला था कि छह से सात दिन, ये हफ्ता जैसे ही आपका पंद्रह तारीख आया उसके बाद आप कभी भी रिजल्ट आने की संभावनाएं आपकी हैं बिल्कुल कंफर्म, मान के चलिए आज से छह सात दिन और। सर मैं रीवा से हूं, मैं एससी से हूं, मेरा अस्सी परसेंट बन रहा है, मैं ग्रामीण से हूं। जी बिल्कुल संभावना है, आप एससी से हैं, अस्सी परसेंट बहुत नंबर होता है, मेरे कट ऑफ में भी आप आ रहे होंगे, बिल्कुल आपका सिलेक्शन होगा। आगे दिया गया है सर पचासी, हंड्रेड में 85 नंबर इनका बन रहा है, हंड्रेड में 85 है, क्या होगा, ओबीसी से है तो जी बिल्कुल हो सकते हैं, अभी बिल्कुल चांसेस हैं, 85 नंबर कम नंबर नहीं होते हैं। और इतनी बार जो परेशानियां मैं अभी आपको बताने वाला हूं, परेशानी की बात तो ढेर सारे अभी कहेंगे बाप रे बाप ही कहाँ का झमेला आ गया, अभी मैं बताने वाला हूं। सर मेरा 90 परसेंट है, जनरल में हूं जी, 90 परसेंट है, जनरल से है, बिल्कुल उम्मीद अभी भी आप भी ना छोड़े, उम्मीद अपनी बना के रखिएगा। ये पिछली वीडियो पर जितने भी कमेंट आप लोगों ने किया था प्रत्येक कमेंट का जवाब मैंने दिया। अब मैं बात करता हूं जिसके लिए मैं आज की वीडियो लाया था, आपके जवाब के लिए तो लाया ही था कि आपके जवाब मिल जाएंगे आपको, आपके कमेंट का जवाब अगर सामने से आके कोई देता है तो बहुत बड़ी बात होती है। फिलहाल मैं जो बात करने वाला हूं, देखिए क्या होता है कि आप एडमिशन लिए हैं, कहीं पर भी एडमिशन लिए हैं, किसी भी मान्यता प्राप्त विद्यालय में लिए होंगे। आजकल सरकार के द्वारा यू डैश फॉर्म भराए जाते हैं, यू डैश फॉर्म शायद आपको पता होंगे, प्राइमरी विद्यालयों में यू डैश फॉर्म भराया जा रहा है। U dash form, U dash form जो भराए जा रहे हैं, इस यू डैश फॉर्म जब भराए जाएंगे तो वहां पे बहुत सारे डाटा बच्चे के होते हैं।
तो मैं आपसे बता रहा हूं, इसमें एक पेन नंबर होता है, data purse personal education number बच्चे का होता है, भारत सरकार द्वारा ये दिया जाता है। नाइन नंबर का एक कोड होता है, हर बच्चे का पेन नंबर होता है प्यारे, और उसी में सारा यूडाइस फॉर्म में सारा डाटा उसका होता है, उसका आधार कार्ड, उसका पेन और उसके माता पिता का आधार कार्ड, सारा सारा डिटेल उसका उसमें होता है। अगर जिस बच्चे का यूडाइस में नाम नहीं होगा, यूडाइस फॉर्म नहीं भरा गया होगा, आप कंफर्म मानिए उस बच्चे का नवोदय में एडमिशन इस बार नहीं हो पाएगा प्यारे। यूडाइस फॉर्म भरा होना चाहिए आपका, यूडाइस फॉर्म भरा होगा तो उस पर सारा डाटा उनको मिल जाएगा बहुत आराम से। इस बार धांधली नहीं हो पाएगी, इसीलिए मैं बार बार चिल्ला रहा था, ये बात नहीं बता पाया लेकिन इसीलिए मैं चिल्ला रहा था, मेरा मकसद यही था, इसीलिए मैं चिल्ला रहा था कि मेरिट इस बार सबसे कम जाएगी और 60 नंबर तक सही करने वाले बच्चे उम्मीद रखें कि हमारा सिलेक्शन होगा, जेन्युइन बच्चे जो हमारे होंगे उनका सिलेक्शन पक्का होगा। तो यूडाइस पे आपका नाम होना चाहिए, पेन नंबर होना चाहिए, इस चीज का बहुत बारीकी से ध्यान दीजिएगा, पता कर लीजिएगा स्कूल में सारी जानकारी स्कूल से आपको मिल जाएगी। इतना ही कहते आपकी जानकारी स्कूल पे पूरा डाटा आपके सर जी दे देंगे। तो मैं उम्मीद करता हूं मेरी बातें समझ में आ गई। अगर कहीं आपको नहीं समझ में आता कोई दिक्कत नहीं, मैं आज से आप पर डे आपसे मिल रहा हूं, जब तक आपका रिजल्ट नहीं आ रहा आप कमेंट करिए, आपके कमेंट का जवाब लेके आता रहूंगा, आपको बताता रहूंगा। लेकिन साथ ही साथ दोस्तों आपसे एक गुजारिश है कि आप बिल्कुल बताएं, एक ये जानकारी आप लें, लेकिन जानकारी किसके लिए ले रहे हैं? सिलेक्शन पाने के लिए ले रहे हैं ना। और सिलेक्शन किसका होगा? नंबर रहेगा तब ना होगा। तो अगली वैकेंसी में आपके बच्चे और होंगे ना, यही वैकेंसी भर तो है नहीं। तो अगली वैकेंसी में अगर बच्चे हैं, वो पढ़ने वाले हैं, उनका एडमिशन आपको कराना है, तो आपके अच्छे नंबर आने चाहिए। तो तैयारी में उनको अभी से जोड़िए। और मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूं कि अगर कोई बच्चे हैं कमेंट करिए, आपके कमेंट का मैं बहुत इंतजार कर रहा हूं। आपके कमेंट अगर आएंगे तो मैं बहुत जल्द ही स्टार्ट कर दूंगा आपके ये जो बैच है, और जिसमें आप बहुत आराम से पढ़ पाएंगे, बिल्कुल फ्री, इतने इत्मीनान के साथ कि आपको लगेगा आपके घर में बैठ के कोई पढ़ा रहा और बहुत बढ़िया से समझ में आएगा। ये मेरे ऊपर छोड़ दीजिए, आपको समझने आना ना आना मेरी गारंटी है। बस आप ये बताइए अपना एक ग्रुप बना करके कि कब से नवोदय का बैच मैं आपके लिए शुरू करूं। कम से कम एक संख्या आपकी होनी चाहिए जिससे कि मुझे लगे कि मैं किसी को पढ़ा रहा हूं और आपके रिजल्ट पॉजिटिव होंगे तो मुझे और मतलब अच्छा लगेगा ना। काम करने में मजा तभी आता है जब सामने वाले रिस्पॉन्स देते हैं या सामने वालों से रिस्पॉन्स मिलता है। तो आज के लिए इतना है। वीडियो अच्छी लग रही है, एक छोटा सा कमेंट, एक प्यारा सा कमेंट जरूर करिएगा और दोस्तों से शेयर करिए ना। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद दोस्तों।